हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको BHU BSC के बायो के PHYSICS का पेपर सॉल्व कराऊंगा, जिसमें पहला क्वेश्चन है एक पारसेक होता है। इसका आंसर है थर्ड, तीन दशमलव एक गुणे दस के घात सोलह मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन बीमी स्थिरांक है? तो इसका आंसर होगा फोर्थ, गुरुत्वीय स्थिरांक। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 मीटर पर सेकंड के वेग से चलने वाली कार को 25 मीटर की दूरी में विरामावस्था में लाने वाला त्वरण है। इसका आंसर फर्स्ट होगा, माइनस दो metre per second square. Next question, दो पिंड इस प्रकार फेंके जाते हैं कि उनके क्षैतिज परास बराबर हैं। यदि उनके प्रक्षेपण वेग बराबर हैं तो उनमें संभावित प्रक्षेपण कोण हो सकता है। इसका आंसर थर्ड होगा, 30 और 60। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो केजी द्रव्यमान का एक पिंड 4 सेकंड के लिए 20 सेंटीमीटर पर सेकंड के स्थिर वेग से चलता है। पिंड पर लगने वाला बल है। इसका answer fourth, 0 newton. Next question, एक स्मॉल एम द्रव्यमान तथा स्मॉल एल लंबाई का एक छड़ मेज पर क्षैतिज पड़ा है। मेज पर इसे खड़ा करने में कृत कार्य होगा। तो इसका आंसर सेकंड होगा, एम जी एल बटे दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मॉल आर लंबाई की एक डोरी के एक सिरे पर बांधकर एक पिंड को ऊर्ध्वाधर वृत्ताकार मार्ग में घुमाया जाता है। वृत्त पूरा करने के लिए न्यूनतम बिंदु पर पिंड का वेग है। इसका आंसर थर्ड होगा, under root five G R. Next question, एक गोली गेंद एक मेज पर बिना फिसले लुढ़कती है। इसकी कुल ऊर्जा का कौन सा भाग रैखिक गति से संबद्ध है? तो इसका आंसर थर्ड, तीन बटे पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान स्मॉल जी है। यदि पृथ्वी का द्रव्यमान चंद्रमा का 80 गुना तथा त्रिज्या 4 गुना हो तो चंद्रमा की सतह पर जी का मान है। तो इसका आंसर थर्ड, जी बटे पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी ग्रह का पलायन वेग स्मॉल वी ई है। यदि ग्रह की त्रिज्या वही रहे किंतु द्रव्यमान 4 गुना हो जाए तो पलायन वेग होगा। तो इसका answer second, two V E. Next question, एक बर्तन में द्रव भरा है, यदि आसंजन बल द्रव के संसंजन बल से बहुत कमजोर हो तो ठोस के पास द्रव के तल का आकार होगा। तो इसका आंसर होगा फोर्थ, उत्तल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कैपिटल एल भुजा वाले वर्गाकार तार के ढांचे को कैपिटल टी पृष्ठ तनाव वाले द्रव में डुबोया गया। यदि फ्रेम को बाहर निकालने पर एक द्रव की झिल्ली बनती है तो ढांचे पर लगने वाला बल है। तो इसका answer first eight T L. Next question, 1500 newton प्रति मीटर और 3000 न्यूटन प्रति मीटर स्प्रिंग नियतांक वाली दो कमानियों को बराबर बल से खींचा जाता है। कमानियों में संचित स्थितिज ऊर्जा का अनुपात होगा। तो इसका आंसर सेकंड है, दो रेशियो एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आदर्श गैस की परम ताप कैपिटल टी पर औसत रैखिक गति की गतिज ऊर्जा है। तो इसका आंसर थर्ड, तीन बटा दो के टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बर्फ के घन में एक लोहे की गेंद है, बर्फ जल की द्रोणिका में रखा है। जब पूरा बर्फ पिघल जाता है तो द्रोणिका में जल का स्तर है। तो इसका आंसर थर्ड, अपरिवर्तित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदर्श गैस के लिए सीपी और सीवी का अनुपात गामा ताप पर निम्न प्रकार से निर्भर करता है। तो इसका answer first, gamma proportional T. Next question, किसी रुद्धोष्म परिवर्तन में किसी द्विक परमाणु गैस के दाब एवं ताप में संबंध होता है। तो इसका answer fourth, P proportional T के power seven by two. Next question, यदि वाई सी एम में तथा टी सेकंड में हो तो तरंग y equal to तीन साइन तीन सौ चौदह टी प्लस चार कॉस तीन सौ चौदह टी का आयाम है। तो इसका answer third, five C M. Next question, के स्प्रिंग नियतांक वाले स्प्रिंग में टी तनाव से खींचने पर संचित ऊर्जा है। तो इसका answer first, T square upon two K. Next question, चित्र में स्प्रिंग द्रव्यमान के तीन निकाय दिए गए हैं। यदि स्प्रिंग एक समान हो तो आवर्तकाल का अनुपात होगा। तो इसका आंसर होगा fourth, two root two ratio one ratio root two. Next question, किसी ठोस में द्रव का संचरण होता है। तो इसका आंसर थर्ड, अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लांक नियतांक की बीमा है। तो इसका answer first. Next question, capital Q आवेश के चारों ओर कैपिटल आर त्रिज्या के एक पूर्ण वृत्त में एक आवेश स्मॉल क्यू एक बार घूमता है, किया गया कार्य है। तो इसका आंसर फर्स्ट होगा जीरो।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कुचालक गोला एक समान आवेशित है केंद्र से स्मॉल are दूरी पर, जहां स्मॉल are गोले की त्रिज्या कैपिटल आर से कम है, वैद्युत क्षेत्र समानुपाती है। तो इसका आंसर होगा first small R. Next question, किसी धातु का परावैद्युतांक होता है। तो इसका आंसर सेकंड अनंत। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 ओम के तार को एक पूर्ण वृत्त के रूप में मोड़ा गया। तार की परिधि के एक चौथाई भाग को अलग करने वाले दो बिंदुओं के बीच प्रतिरोध है। तो इसका आंसर सेकंड पाँच ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन, 100 वाट कॉमा 200 वोल्ट अंकित एक बल्ब को 160 वोल्ट सप्लाई से जोड़ा गया, यह खर्च करेगा। तो इसका आंसर थर्ड चौंसठ वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वैद्युत द्विध्रुव पर किसी वैद्युत क्षेत्र में बलाघूर्ण का मान अधिकतम होता है जब वेक्टर P तथा वेक्टर E के बीच का कोण होता है। तो इसका आंसर सेकंड नब्बे अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्र में दर्शाए गए समायोजन की P तथा Q के बीच धारिता है। तो इसका answer third three C. Next question, small q आवेश वाला एक कण v वेग से एक धारावाही परिनालिका के अक्ष के अनुदिश प्रवेश करता है, आवेश पर बल है। तो इसका answer first zero. Next question, एक आदर्श धारामापी का शंट प्रतिरोध होना चाहिए। तो इसका आंसर सेकंड शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी चुंबकीय पदार्थ में परमाणु या अणु का स्थायी चुंबकीय आघूर्ण होता है। तो इसका आंसर थर्ड शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, नतिवृत्त को भूचुंबकीय ध्रुव पर रखने पर उसकी सुई ठहरेगी। तो इसका आंसर फर्स्ट दक्षिण उत्तर दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचास हर्ट्ज आवृत्ति पर एक बटा पाई फैरड धारिता वाले संधारित्र की प्रतिबाधा है। तो इसका आंसर थर्ड दस के घात माइनस दो ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी सीधे चालक का स्वप्रेरकत्व होता है। तो इसका answer first zero. Next question, Lenz का नियम किसके संरक्षण का परिणाम है? तो इसका आंसर थर्ड ऊर्जा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी एसी परिपथ में एक शुद्ध प्रतिरोध में विभवांतर तथा धारा के बीच कलांतर होता है। तो इसका answer third, pi by two. Next question, पच्चीस तथा चार इकाई तीव्रता वाले दो तरंगे व्यतिकरण उत्पन्न करती है, न्यूनतम तथा अधिकतम तीव्रताओं का अनुपात है। तो इसका आंसर फोर्थ, इक्कीस बटे उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाइमन श्रेणी पड़ती है। तो इसका आंसर फर्स्ट, अल्ट्रावायलेट क्षेत्र में। बाकी जिन क्वेश्चनों के सोल्यूशन आपको नहीं बताए गए उसे नेक्स्ट वीडियो में बता दिया जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर ले तथा लाइक, शेयर एवं कमेंट करना ना भूलें।